हलो फ्रेंड्स आज मैं डॉक्टर हीमन शुरमा आपको एट ऐसे विटामिन ई रिच फूट्स बताने जा रहा हूं क्योंकि आपकी हेर गोरोथ के लिए काफी हेल्दी है तो एट विटामिन ई रिच फूट्स फूर हेल्दी हेर गोर्थ तो हम यह देख पा रहे हैं आलमोंट्स मतलब बदाम आलमोंट्स आर वन अफ दे मोश्ट एडवाइज़ फूट बाई हेल्थ एक्सपर्ट तो इनहांस स्कीन और बूश्ट हेर गोर्थ तो रात को दस बदाम भिगो दें सुबह उसका छिलका उतार के खाएं तो वो सबसे बेस्ट है आपके हेर और स्कीन के लिए बोन्स के लिए भी है ठीक है यह हो गया उसके बाद यह स्पिनाच स्पिनाच इस अ हेल्दी ग्रीन वेडिटेबल जिसको हम पालक बोलते हैं तो यह जो पालक है वो आपके बालों की ग्रोथ के लिए काफ़ी इंपोर्टेंट है अब यह है अवकादोस अर डिलीशियस, नियूट्रिशियस और ग्रीट सोर्स और विटेमिन ए तो अगर आप हेर को नैचुरली यंग रखना चाते हैं ब्लैक रखना चाते हैं और हेर फॉल नहीं हो उससे बचने के लिए अवकादोस खाएं तो यह डाइट है हेर हेल्थ को बूश्ट करने के लिए बालों की है संफ्लार सीट्स आर बिग ओन विटेमिन ए कंटें रोस्टेट संफ्लार सीट्स कें मेक फोर अ ग्रेट मौंचिंग स्नेक तो पेर विट यॉर मौंचिंग टी तो सुबह की चाय के साथ आप यह संफ्लार के बीच जो आते हैं वो खाएं ठीक है ना तो यह देखें हम मौफली पीनट्स आर रिच इन विटामिन ए और ग्रेट ऑप्शन तो हैव एस मौंचिंग स्नेक्स उसके अलावा कोकोनट ओल कंटेंड विटामिन ए देट हैल्ट सौफटन हेयर और बूश्ट हेल्थ दी हेयर ग्रोथ तो नारियल का तेल बालों में भी लगा सकते हैं जो शुद्ध नारियल का तेल होता है लोग उसमें सबजी बनाके भी खाते हैं तो वो बैस्ट होता है ठीक है उसके अलावा सीड्स आर फ्यू इन कैलोरीज और रिच इन विटामिन ए जिंक एड्स लिनियम तो ये सब आप लेना जैसे कि इसमें दिखाया हुआ है तो अगर वीडियो अच्छा लगता है लाइक करें चैनल पे नए हैं सब्सक्राइब कर लें ठेंक यू